आपको एक पूराना स्पार्क प्लग लेना है और उसको जो वाइट पोर्षन है उसको फोड़ना है थोड़ा आराम से फोड़ना है अभी मैं एक हाथ से वीडियो बना रहा हूं इसलिए वो बराबरनी आया है जो वाइट पार्ट है उसको फोड़ना है आपको जो नीचे के थ्रेड है स्पार्क प्लक के वो डामेज ने होने दिने क्योंकि वो इंजिन के अंदर लगेंगे इसको फोड़ने के बाद अपने को वाइस में लगाना है और उपर की जो लाइन है उसको घिसना है आऽ आँछ जो प्लक को इस प्रकार से वह इसमें फिक्स कर लेना है यहां कि यह बेंज पर फिक्स होता है यई लेगिन मेरे पासे खुला हुए इसलियुक्त टुम्स में है कि यह जो बोलट जहां शुरू होता है ना वहां तक अपने को उसको घ्राइंड करना है जो उपर-उपर का हिस्सा है उसको ग्राइंड करना है फिर उसको उल्टा करके जो इलेक्ट्रोड है उस पे मारेंगे तो वो अंदर का वाइट निकल जाएगा अब इसके अंदर वही सेम साइज के वशर अंदर ठोक देने के मतलब अंदर घुसा देने के उसके ताकि जो हम राड डालेंगे उसके अंदर वो बराबर से मूँ होगे हो जाएगे मतलब बेंड क्रॉस ना स्लाइड हो इसे दो तीन वाशर उसके अंदर लगा देना है एक बोल्ट को उल्टा करके भी उसको अंदर अंदर तक ढखेल देना है ताकि हम थोड़ा उसके अंदर पाइप लगा सके थोड़ा उपर इस प्रकार से बन जाने के बाद उसके अंदर पाइप लगाना है वेल्डिंग करना है यह रॉड में ने स्क्रैप से लिया था यह वही शेप और साइज का है मतलब वही डायमेटर का है ताकि अंदर फ्रीली स्लाइड हो सके उसके अंदर इसमें ने इसमें एक पाइप ड़ला और यहां पर गैस वेडिंग मार दी पूरी यहां पर फाइल से थोड़ा पॉरिशन कट कर दिया है और यहां पर जो वाशर है वो यहां पर वेल्ड कर दिया है अब इसको मैं फिनिशिंग दूंगा घिस के तोड़ा सा अब यह जो तरह से चला जा रहा है देखिए अब इसको सिर्फ फिनिशिंग देना बाकिए तो जब हम ये पिस्टन के ऊपर लगाएंगे मतलब स्पार्क प्लक की जगा तो जैसे पिस्टन अब डाउन होगा तो ये रोड भी उसके साथ अब डाउन होने वाला है और जब टॉप डेड से सेंटर पर चला जाएगा मतलब उपर सबसे ज़्यादा उपर तो यह यहां पर कई आ जाएगा और यह वाशर हमने इसलिए लगाए जो मैं दिखा रहा हूँ यहां पर ताकि हम यहां पर स्केश्पेन से मार्क कर सके जैसे मार्क करेंगे तो वह हमारा टीडी सी लोकेट हो उसके बाद हमें पॉइंट सेटिंग के लिए जितना भी हम उपर नीचे करना है उतना हम कर सकते हैं अभी मैं इसको थोड़ा फिनिशिंग दूँगा अभी अभी मैंने वेडिंग करके लाया है इसको ग्यास वेडिंग अभी यह अपने पासे साफ्ट वेपर थोड़ा यह अख्री में फिनिशिंग के लिए यह थोड़ा हार्ड वाला है मतलब थोड़ा और यह तो फाइल है अपने यह राउंड वाली और यह फ्लैट तो इससे मैं इसको फिनिशिंग दूँगा अभी वीडियो नहीं खिच सक आपके क्योंकि मैं काम कोरूंगा तो एक हाथ से वीडियो नहीं ले सकते हैं इसको फिनिशिंग देने के पाद है अभी अगर इलेक्ट्रो प्लेटिंग रहते तो इसको इलेक्ट्रो प्लेटिंग करते ज़े लेकिन उसके कोई ज़र रुख ने उसको थोड़ा कलर लेकिन इसका फंक्शनिंग बराबर चालोएं इसको भी मैंने घिश के राउड कर दिया है तो इस प्रकार से यह बन चुका है इसका यूज कैसे करेंगे और इसके हिसाब से एक दम पर्फेक्ट